हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं पूनम स्वागत करती हूं आपका let's vlog with Poonam में। आज मैं शेयर कर रही हूं आप सबके साथ बर्फ़ी की रेसिपी। ये बहुत ही कम इंग्रेडिएंट में और व्रत में खाई जाने वाली बर्फ़ी है, बहुत जल्दी बनकर तैयार होगी। सिर्फ इसे हम 10 मिनट में बनाकर तैयार करेंगे और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगी। अगर आपको मेरी रेसिपी थोड़ी सी पसंद आए तो लाइक शेयर एंड कमेंट कर दीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए बनाते हैं। बर्फ़ी बनाने के लिए हम मखाना लेंगे। ये मैंने 80 ग्राम के करीब मखाना लिया है और इसको हम रोस्ट करेंगे 2-3 मिनट के लो फ्लेम पर इसी तरह से चलाते हुए। इसको थोड़ा सा भून लेंगे। इसके इस अंदर का जो मॉइस्चर है सारा का सारा हमें सुखा लेना है। इसको हम जैसे ही रोस्ट कर लेंगे 2-3 मिनट, एक मखाना इस तरह से हाथ में लेकर के देख लीजिए, जैसे ही ये बिखर जाएगा इसका मतलब हमारे जो मखाने हैं रोस्ट हो गए और इसको हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। जैसे ये ठंडा होगा इसको हम मिक्सी के जार में डाल करके पीस लेंगे। इसे हमें एक पाउडर के फॉर्म में बनाना है। तो इसी तरह से हम मिक्सी में इसको पूरा का पूरा डाल लेते हैं। यहाँ पर देखिए जो हमारा मखाना है वो एकदम से पीस कर तैयार हो गया है, एकदम से फाइन पाउडर बना है। इसको हम अलग से एक बर्तन लेंगे, उसमें निकाल लेते हैं। देखिए मैं आपको दिखाती हूँ कितना बारीक पिसा है इसमें। और अब हम आगे की तैयारी करते हैं। यहाँ पर मैंने 9 से 10 काजू लिए हैं, आप चाहे तो इसकी क्वांटिटी बढ़ा भी सकते हैं। इसको भी हम बारीक पीस लेंगे। और देखिए जो पाउडर हमारा काजू का वो भी बनकर तैयार हो गया। इसको हम भी उसी बर्तन में निकाल लेते हैं। इन सभी चीज़ों को हम मिक्स करेंगे। यहाँ पर मैंने नारियल का बुरादा लिया है। ये मैं चम्मच से मेजरमेंट करूँगी जिससे कि आपको आसानी रहेगी। मैंने छः चम्मच भर करके जो नारियल का बुरादा लिया है। यहाँ पर मैंने पाँच चम्मच मिल्क पाउडर लिया है। ये मैंने इसलिए मेज़रमेंट कर रही हूँ चम्मच से ताकि आपको समझने में आसानी रहेगा। तो इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम आगे की तैयारी करते हैं। यहाँ पर हम चाशनी बनाएंगे बर्फ़ी के लिए और उसमें के लिए मैंने यहाँ पर एक कटोरी भर करके चीनी ली है। उसमें हम आधा कटोरी भर करके पानी डालेंगे और इसको हम लो मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे जब तक कि हमारी जो चीनी है इसमें उबाल ना आ जाए। इसको हमें लगातार चलाते रहना है और उसके उबाल आने के बाद यहाँ पर 4-5 मिनट तक पकाते रहिए और इसके बाद चेक कीजिए यहाँ पर एक तार की चाशनी बननी चाहिए। जैसे ही हमारा एक तार की चाशनी बनने को तैयार हो उससे पहले ही गैस की फ्लेम को हम बंद कर दें। देखिए यहाँ पर एक तार की चाशनी बनने को तैयार है इससे पहले ही, क्योंकि हम ज़्यादा पकाएंगे तो ये ओवर कुक हो जाएगी, जो चीनी हमारे क्रिस्टलाइज हो जाएगी। और गैस की फ्लेम यहाँ पर मैंने बंद कर दी है। और जो मिक्सर था इसमें हम थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और इसको लगातार मिलाते रहेंगे। इसमें कोई गुठलियाँ नहीं पड़नी चाहिए, इसलिए मैंने गैस की फ्लेम को बंद कर दिया था। और हम इसको सारा का सारा मिक्सर इसी तरह से डाल करके मिला देंगे। यहाँ पर मैंने सारा मिक्सर डाल दिया और इसको हमें अच्छे से इसमें मिक्स कर दूँगी। जैसे ये मिक्स होगा मैं यहाँ पर गैस की फ्लेम को ऑन कर दूँगी और इसको हम 2-3 मिनट और पकाएंगे।
दो तीन मिनट बाद देखिए जो हमारा ये मिक्सचर है डो की फॉर्म में आ गया और इस तरह से हम थोड़ा सा मिक्सचर लेकर देख लेंगे कि ये गोली ही बननी चाहिए कि हमारा जो बर्फ़ी बनने के लिए जो ये मिक्सचर है अच्छे से तैयार हो गया है। अब मैं यहाँ पर बर्फ़ी जमाने के लिए एक ट्रे लूँगी, उसमें घी ग्रीस कर लूँगी। आप कोई भी थाली या प्लेट ले लीजिए, उसमें घी ग्रीस कर लीजिए और उसके बाद इसमें जो हमारा मिक्सचर तैयार किया था बर्फ़ी का वो इसमें डाल देंगे और उसको हमें अच्छे से फैला देना है जब तक कि इसको बर्फ़ी की तरह अच्छे से कटने के लिए तैयार ना हो। यहाँ पर देखिए इसको मैं फैला रही हूँ। यहाँ पर ये स्पैचुला से चिपक रहा है, इसके लिए यहाँ पर मैं एक कटोरी लूँगी। कटोरी से इस तरह से अच्छे से फैला देंगे और इसको हम थोड़ा सा घी से ग्रीस कर लेंगे, जिससे इसको फैलाने में आसानी होगी और ऊपर से एकदम से चिकना हो जाएगा अच्छे से। देखिए यहाँ पर ये अच्छे से सेट हो गया। इसको हम सिर्फ पाँच मिनट के लिए रखना, ज़्यादा देर रखेंगे तो ज़्यादा हार्ड हो जाएगी और इसको कटने में दिक्कत होगी। यहाँ पर पाँच मिनट के बाद ही इसे कट कर लीजिए। मैंने इसे दस मिनट के लिए रख दिया था। देखिए ये कितनी हार्ड हो गई, कटने में भी दिक्कत होगी और इसको बर्फ़ी को हम निकाल लेंगे। यहाँ पर देखिए बर्फ़ी को निकालने में दिक्कत हो रही है। मैं इसको लिए आपको एक टिप बताती हूँ। थोड़ा सा प्लेट लीजिए और थोड़ा सा हल्का सा नीचे से गर्म कर लीजिए, जिससे कि बर्फ़ी वो जो है आसानी से निकल आएगी और ये हमारी बर्फ़ी बनकर तैयार होगी। इसके ऊपर मैंने बादाम से इसको डेकोरेट कर दिया है। मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ कितने अच्छे से बनकर तैयार हुए, सेट हो जाएगी एकदम से। और आप इसे व्रत में खा सकते हैं। जन्माष्टमी पे स्पेशली बनाइए, खाइए और उसके बाद शेयर कीजिए मेरे साथ कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। बाय।